अध्याय एक, खतरनाक कर्म। पिस्तौल बहुत उग्र हो जाएगी, फांसी का फंदा बहुत प्राचीन माना जाएगा और कलाई पर चाकू की धार तो बहुत शांत होगी। तो प्रश्न उठ खड़ा हुआ कि किस तरीके से सभी बहुत यशस्वी रही ज़िंदगी को तेज़ी से और सही तरीके से कम से कम बखेड़े के साथ अधिक से अधिक आघात के साथ समाप्त किया जा सकता है। साल ही भर पहले परिस्थितियाँ नाटकीय रूप से अधिक आशापूर्ण थी। उद्यमी हर जगह विस्तार से उद्योग के शीर्षक, समाज नेता, मानव प्रेमी, जनहितैषी की तरह विख्यात रह चुकी थी। वह उस समय अपनी तीस के बाद उम्र में थी। प्रौद्योगिकी कंपनी को चला रही थी, जिसे उन्होंने अपने कॉलेज के छात्रावास के कमरे में स्थापित किया था, जो बाज़ार के वर्चस्व के बढ़ते स्तर पर उन वस्तुओं का भी उत्पादन करती थी जिनका उनके ग्राहक सम्मान करते थे। अभी तक उसे घटिया भावना और ईर्ष्या से उथल पुथल करके चौंकाया गया है, जो महत्वपूर्ण ढंग से व्यापार में उसके स्वामित्व के हिस्से में कम करता है, जिसमें उसने अपने जीवन निर्माण का ज़्यादा हिस्सा समर्पित किया है। अब उसे अपने लिए नया काम खोजने पर दबाव डाला जा रहा है। इन वस्तुओं और स्थितियों के परिवर्तन की निर्दयता अब उद्यमी को असहनीय लग रही है। नियमित शीतल बाहरी आवरण के नीचे संभालने वाला, संवेदनशील और गहराई तक प्यार करने वाला हृदय धड़क रहा था। उसने अनुभव किया कि स्वयं जीवन ने उसे धोखा दिया था और वह इससे बहुत अच्छे की योग्य थी। उसने नींद की गोलियों की एक बहुत बड़ी बोतल खाने की कल्पना की। वह खतरनाक कर्म इस तरीके से अधिक स्वच्छ हो जाएगा। सिर्फ़ उन्हें एक साथ ले लेने से कार्य शीघ्रता से हो जाएगा। मुझे इस दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। फिर उसकी नज़र अपने पूर्ण सफ़ेद बेडरूम में बलूत के बंद ड्रेसर में कुछ अलग से चमक रही चीज़ पर पड़ी। उसकी माँ की दी हुई व्यक्तिगत अनुकूलन सम्मेलन की टिकट। उद्यमी लोग अक्सर ऐसे लोगों पर हँसते हैं जो ऐसे कार्यक्रम अटेंड करते हैं और उन्हें पंख टूटे पक्षी कहकर बुलाते हैं और कहते हैं कि मिथ्या गुरु से प्रश्नों से उत्तर मांग रहे हैं, जबकि उर्वर और सफल जीवन जीने के लिए जो कुछ चाहिए वो उनमें पहले से ही उपस्थित है। शायद अपनी राय पर फिर से सोचने का समय आ गया था। वह अधिक संभावनाएँ नहीं देख पाई। या तो उसे सम्मेलन में जाना चाहिए और सुअवसरों को अनुभव करना चाहिए तो शायद उनके प्राण बच जाएँ, या वह अपनी शांति पा लेगी एक त्वरित मृत्यु के माध्यम से। धन्यवाद।